नमस्कार मैं अनूच्छा बड़ा आज हम सीखने वाले हैं कि लोटस को कमल को बीजों से किस तरह उगाया जा सकता है जादा तर लोग लोटस को राइजोम से उगाते हैं उससे उगाने का एक फाइदा यह होता है कि फ्लारिंग बहुत जल्दी हो जाती है बट राइजोम जो सकता है तो इसके बीज काफी आसानी से मिल जाते हैं स्पेशली अगर बात करें तो पूजा की समागरी की जो दुकाने होती है जहां पर हम पूजा की सारी चीजे लेते हैं उन दुकानों में यह मिल जाता है इसकी अगर वेराइटी की बात करें तो बहुत सारी वेराइटी कमल के फूलों की अवैलेबिल है मार्केट में जितने सुंदर फूल उतने महंगे उनकी बीजों के दाम तो कोशिश करें सबसे पहले सस्ते और आपको जो भी मिल जाए उसे एक पूरा प्रोसेस आप समझ ले उगाने की कोशिश करें जब आपको confidence आ जाए तो आप किसी भी त सकते हैं नर्ट के गटो करें पूलत सकते हैं तो अब शुरू करते हैं वीजों से तो लोके जो वीज यह्ते इस तरह के बाजार में मिलते हैं ठीक मैं तो इसको अगर अगर आप ध्यान से देखें तो एक तरफ यह नुकीला बाता जोग होता है और यह तरह गोलाकार होता लोटस की जो seeds हैं, इनकी जो outer covering होती है, ये बहुत जादा hard होती है, तो जब इने पानी में भिगोते हैं, तो ये कम से कम आप कह सकते हैं, 15-20 दिन कई बार एक महीना भी लगा देते हैं, इन में से sprouting होने के लिए, तो अगर हम चाहते हैं, कि इन से थोड़ी sprouting हो जाए, तो स या दिवार पे हलके से घस लें, तो उससे क्या होगा, इसकी उपरी जो coating है, वो थोड़ी हट जाएगी, देखी मैं इसमें बहुत है, और अंदर से ये सफेद सफेद दिखना शुरू हो जाएगा, इस कंडिशन में हम इसे पानी में भिगो देंगे, पानी में भिगोते व जल्दी होगी, अगर आपने इसको रगड दिया है, और पानी रगाता दो या तीन दिन में बदल रहे हैं, तो स्प्राउटिंग जल्दी होगी, और जब स्प्राउटिंग होने लग जाए, तो आप देखेंगे, कि ये कुछ इस तरह का दिखना शुरू हो जाएगा, इसम ना निकले, कुछ दिनों बाद आप देखेंगे, इस कंडिशन में भी हमें उसे कटोरी में रखना है, या किसी भी बर्तन में जिसमें आप रख रहे हैं, पानी बदलते रहेंगे, इसे तब तक वहां रखना है, जब तक कि उसमें इस तरह की थोड़ी थोड़ी जड़े न का ग्लास कह सकते हैं, कि प्लास्टिक का ग्लास ले लीजिए, जिसके नीचे छेद ना हो, उसमें मिट्टी, अब मिट्टी किस तरह की लेंगे, इसमें हमने गार्डन सॉयल लीए, रेड सॉयल, कॉम्पोस्ट है, या आप गोबर की खाद भी ले सकते हैं, सबसे जरूरी च क्राफ्ट शॉप से भी ले सकते हैं, लेकिन सिंथेटिक क्ले लेंगे, आप नॉर्मल जो नदी के किनारे की मिट्टी होती है, अब इन तीनों को मिक्स करके, मैंने इस ग्लास में डाल दिया है, और हमारी जो स्प्राउटिंग हुई हुई है, उसे हम इसे अच्छी तरह द हम इसे किसी भी इस तरह के टब में, जिसकी गहराई कम से कम 15 से 20 इंच की डेप्थ होनी चाहिए, सिर्फ पानी भरे और इन ग्लास को उसके अंदर इस तरह डुबा के रखते, कुछ दिनों बाद आप देखेंगे, कि जब हम इन ग्लास को निकालेंगे, तो आप देखेंगे, कि इन में रूट्स के साथ साथ, राइजोम्स की फॉर्मिशन भी बननी शुरू हो गई है, मतलब यह जो स्टेज है, इसमें अब हम इने और जादा इस छोटे ग्लास के अंदर नहीं रख सकते, क्यूंकि यह जो राइजोम्स है, यह होरिजॉंटली बढ़ते हैं, और इने काफी जगा चाहिए होती है, इतने बड़े टब में, करीब 20 इंच की गहराई वाला जो टब है, उसमें जादा से जादा आप एक या दो लोटस ही लगा सकते हैं, इस से जादा लोटस अगर आप लगाएंगे, तो उनमें फ्लारिंग नहीं होगी, क और पौधा अपना पूरी तरह से निट्रिशन अब्सार्ब नहीं कर पाएगा, तो जब इस टेज में यह पहुंच गया है, तो हर टब में एक या दो ही रखें, अब हमें टब में मिट्टी कैसे तयार करनी है, हमने करीब 20 इंच का टब ले लिया है, इसमें करीब 3 से 4 इं बहुत अच्छी बात है, इसमें फिर से मिट्टी हमें ऐसी ही त्यार करनी है, जिसमें हमें इकुल मात्रा में गाडन सोयल, कॉम्पोस्ट या गोबर की खाग और क्ले, इकुल मात्रा में तीनों को मिक्स कर लेना है, और हमारा जो टब है, उसे कम से कम 3-4 इंच तक उस मिट बहुत लेना है, उस भरने के बाद यह जो हमने तयार किया है लोटस का बीज, उसे ऐसी जगह पर रखना है, जो कि बिलकुल सेंटर में ना हो, जैसा कि मैंने कहा कि लोटस के जो राइजोम्स होते हैं, वो होरिजॉंटली ग्रो करते हैं, और सर्क्यूली आप कह सकते हैं, तो अगर मैंने इसे सेंटर में लगा दिया, तो इतनी जगह नहीं मिलेगी गूमने के लिए, तो मैं कोशिश करूँगी कि इसे एक साइड में लगाँ, जिससे उसकी रूटस को गूमने की जगह मिले, और काफी अच्छे से मेरा पौधा बढ़ता रहे, अब कही लोगों क प्रशन आता है कि पानी ठहरा हुआ है, इसमें मच्छर आ जाएंगे, क्योंकि स्टागनेंट वाटर है, मच्छर आने की संभावना है, तो इसके दो तरीके हो सकते हैं, एक तरीका यह है कि हर 10-15 दिन में आप इसके पानी को ओवरफ्लो करें, कि और पाइप से या कोई ची पूरे साइकल को उन्हें कम से कम 15 दिन लग जाते हैं, तो 15 दिन में अगर आपने एक बर वाटर चेंज कर लिया तो मच्छों की समस्या नहीं आएगी, लेकिन अगर यह आपके लिए पॉसिबल नहीं है, हर 15 दिन में आप नहीं पानी चेंज कर सकते हैं, तो इसमें छोटी मचलियां, गपीज या मॉलीज, मैं उसकी फोटो भी डाल दूँगी, आप देख लीजेगा, गपीज या मॉलीज होती है, वो चोटी-चोटी मचलियां होती है, उन्हें आप इसमें डाल दीजिये, इतने बड़े टब में कम से कम तीन या चार जोडी मचलियों की डाल सकत जोडी का मतलब है, एक मेल, एक फीमेल, तो अगर चार सेट्स आपने डाल दीए, तो वो धीरे-धीरे महीने, दो महीने में भी मल्टिप्लाई होती रहेंगी, और आपके इसमें जो भी मच्छनों ने लार्वे दिये हैं, या जो भी आल्गी फॉर्मेशन होती है, क्योंकि पत्तों के नीचे थोड़ी काई सी जमती रहती है, तो मच्लियां जो हैं वो उसे खा लेती है, और मच्लियों की जो पूप होती है, उसमें इतना जादा नाइट्रोजन होता है, जो कि हमारे पौधे के लिए, लोटस के लिए बहुत फाइदे मन्द है, तो ये एक बहुत इको सिस्टम तयार हो जाता है, और कोशिश करें कि आप जब भी अपने स्पॉट को सेट कर लें, इसे ऐसी जगा पे रखें, जहां कम से कम पांच से छे घंटे की धूप आती हो, ठीक है, तो धीरे धीरे जब आप देखें, इसमें अभी आप देखेंगे कि इतने सारे लो इसी होगी, मैं उसकी भी वीडियो जल्दी ही आपके साथ शेयर करूँगी, कहीं लोगों का प्रशन आते रहते हैं, किसे कितना समय लग जाएगा फ्लारिंग होने में, तो डिपेंड करता है, आपने किस तरह के बीज यूज किया है, छे महिने से लेके करीबन एक साल तक करने के लिए, सबसे जाधा difficult stage जो है बीज से लेके राइजोम बनने तक की stage है, करीबन आप क्या सकते हैं, इस स्टेज से यह राइजोम बनने तक की stage को धाई से तीन महिने लग गए है, इसके बाद का प्रोसेस फोड़ा जल्दी हो जाता है, अब हम बात करते हैं कि न्यू तो जैसे जैसे पौधा बढ़ेगा उसकी requirement भी बढ़ेगी तो हम क्या कर सकते हैं सूखी गाय की गोबर के इस तरह के उपले मिलते हैं आप इतना एक बड़े का आप कह सकते हैं कि एक चौथाई भाग इसे आप 15-20 दिन या महिने में एक बार इस तरह इसमें डाल दीजे धीर गुलने लग जाएगा और इसमें इतने सारी nutrition होते हैं जो कि आपके पौधे के लिए sufficient है तो अब एक चीज और कईयों को परशान करती है कि क्या हमें इसका पानी बदलने की ज़रत है या कितने दिनों में बदलने की ज़रत है या ना बदले तो चलेगा जैसे जैसे आपका पौधा बड़ा होगा उसके rhizomes और जादा बड़े होंगे और उन्ही rhizomes से नए पौधे भी निकलने शुरू हो जाते हैं तो अगर आपने पौधों की जब एक बार फ्लारिंग हो जाती है तो यह धीरे धीरे डॉमेंसी में चले जाते हैं डॉमेंसी एक ऐसी अवस्ता है प्लांट्स की जिसमें वो आप क्या सकते हैं कि वो सोने चले जाते हैं एक स्लीपिंग टाइम जोन है उनका तो उस समय अगर हम इनके rhizomes निकालके उन्हें सेपरेट करके उनसे और प्लांट्स उगाना चाहें तो हम कर सकते हैं और कई बार हम अगर जो इनका डॉमेंसी पी अपने आप ही सूख जाते हैं तो जब वो पत्ते सूख गएं उन्हें जादा न्यूट्रिशन उस तरह में देने की ज़रत नहीं है डॉमेंसी के बाद इसमें आप देखेंगे कि काफी सारे राइजोम्स मुल्टिप्लाई हो गए तो उन राइजोम्स को सेपरेट करके एक कोशिश करें कि आप उन्हें रेगिलर मॉनिटर करते रहें कि आपके राइजोम्स यापके पत्ते सड तो नहीं रहे हैं और अगर पत्ते बहुत जादा हो रहे हैं तो उन्हें समय समय पर थिनिंग करें नहीं तो सूरज की रोशनी पूरी आपके लोटस के राइजोम्स औ नहीं पहुंचेगी रूट्स तक, तो फ्लारिंग अच्छी नहीं होगी, तो आशा करते हूं कि लोटस से रिलेटेड आपके सारे डाउट्स क्लियर हो गए होगे, इसके अलावा वाटर प्लांस पे मैंने और भी दो वीडियो बनाई हैं, उनके लिंक भी डाल दूँगी, इसमें एक cut होता है, जब कि अगर आप लोटस का देखे, तो इसमें proper circle होता है और लोटस के leaf काफी creative and coated phosphorus होता है, यदी यदि के पानी डालते हैं, कि लिलीज जब हम उगाते हैं, तो हम उसे टब के अंदर एक छोटा कंटेनर में लिलीज को उगाया हुआ है, तो डबल टब मेथड में लिलीज उग जाते हैं, पर इस मेथड को लोटस के लिए अपलाई ना करें, क्योंकि लोटस की राइजोम्स और रूट्स को बढ़ने के अगर आपने उन्हें स्मॉल कंटेनर में डबल टब के मेथड में रखा तो पतियां अच्छी हो जाएंगी लेकिन आपकी अच्छी नहीं होगी, तो इसके अलावा और कुछ खास ज़रत नहीं है, कई लोग डियेप का भी इस्तेमाल करते हैं, तो वह महीने दो महीने में ए पड़ा है कि लोग डियेप का इस्तेमाल करते हैं, तो अगर आप चाहें कि जादा फ्लारिंग चाहिए या आपको यह गाई के उपले उपलब नहीं हो पारें, तो आप डियेपी भी इस्तेमाल कर सकते हैं, आशा करती हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी, दने वा जस्तेमाल कर दोले बेताँ.